क्या आप सो सकते हैं कि हमारे देश की फूजी सरकार को इस तरी की धमकी दे कि नया पांच सिंग बनने के लिए मजबूर ना किया जाए जे हां ये कहानी खंडवा जिले के परेटन इस्तल हनुवंतिया में हुई ये गटना के बाद सामने आई जबू कश्मीर में पदस आई टी बीटी भारत तिबबत सीमा पुलिस जवान अमिद सिंग के परिवार के साथ ये घटना हुई है और उसके बाद अमिद सिंग नहीं है चेतावनी दी सरकार को कि वे उन्हें नया पांच सिंग बनने के लिए मजबूर ना करें सबसे पहले तो हम ये जान लेगी पांच सिंग की कहानी क्या है पांच सिंग तोमर पर फिल्म बन चुकी है और यह फिल्म बहुत चर्चित रही है सबसे बड़ी बात यह है कि भिंड में पांच सिंग तोमर के परिवार के साथ जो जात्ती की गई थी और उसके बाद जब स तरह से परिस्तितियां उसे देश की रक्षा की बजाए उसे टाकू बना देती है इस पर फिल्म ही बनी और फिल्म को बेहत देखा गया फिल्म बेहत चर्चा का विश्य भी रही अब ऐसा ही एक किस्सा खंडवा में सामने आया है यह देखते हैं अमित सिंग जो जवान है भारत तिबद सीमा पलिस का उसका क्या कहना है अमित अपनी नाराज की को फैस्बुक पर डाला है उसने लिखा है मदबदेश सरकार हनुवंतिया टूरिस्ट कॉंपलेक्स वाले हाथसे पर मेरे परिवार और भाई के साथ नयाय करें एक नया पांच सिंग तोमर बनने के लिए मुझे मजबूर ना करें मुझे बंदूग चलाने की ट्रेनिंग नहीं लेनी पड़ें अमित नहीं है पॉस्ट 20 अगस्ट को लिखी थी जो वाइरल हो रही है अमित ने सरकार समांग की है कि वह उनके भाई की आँठ ठीक करा कर दे फोजी सरहत पर सबके सुरक्षा के लिए लड़ता है दरसल 16 अगस्त को मुंदी खंडवा निवासी अतुल सिंग विपल सिंग और आशिश सिंग पत्नी तथा बच्चों के साथ हनुवन दिया गए थे सुरक्षा गाड ने बच्चों के लिए दूद और पानी की बोतल भीतर ले जाने से रोका इस पर विवाद बढ़ा और गाड तथा मोटर बोट कर मुशारियों ने तीनों को पीटा इस दोनां अतुल की आँख में पानी की बोतल मारी गई इस से रेटिना खराब हो गया और उन्हें अंदोर रिफर किया गया उनकी आँख करीब 80% खराब हो गया दूसरी तरह पुलिस ना सुरक्षा गाड चरंट सिंग और मुकेश के लावा अन्नी लोमों पर भी केस तरच किया था दूसरे दिन तीनों भाईयों पर भी काउंटर केस तरच के लिया गया मुंदी ठाना प्रभारी अंतिम पवार के अनुसार दोनों पच्छों की शिकायत पर काउंटर केस तरच किया गया इधर यह पूरा मामला जब सोशल मीडिया पर और खासकर फेस्बुक पर वाइरल हुआ कुल मिलाकर फोजी जब देश की रक्षा करते हैं तो उनके परिवार की रक्षा की जम्मदारी सरकार की होती है पुलेस की होती है इस बुरे घटना में जिस तरह से उनके परिवार के साथ मारपिट की गई है वह निश्यत रूप से निंदनी है और यहां साबित करती है कि फोजियों का परिवार भी आज हमारे मतवदेश में सरक्षत नहीं है